हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिमा और आप सभी का आई ixambee के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, IBPS SO मेंस का रिजल्ट काफी पहले आ चुका है और अब इसके इंटरव्यू होने वाले हैं। इसके इंटरव्यू की डेट भी डिक्लेयर कर दी गई है, मार्च में इसके इंटरव्यू होंगे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यहाँ पर मुख्य परीक्षा की कट ऑफ है वो क्या है, जिसके द्वारा यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर अभ्यर्थियों को आया है। साथ में हम इसके पिछले वर्ष की कट ऑफ की भी बात करेंगे जो कि 2021 की होगी, जिससे आप कंपेयर कर सकते हैं, उसकी तुलना कर सकते हैं कि अगर पिछले वर्ष की कट ऑफ ये थी तो आगे आने वाले जो फाइनल रिजल्ट होगा IBPS SO का इंटरव्यू के बाद, तो उसकी कट ऑफ क्या जा सकती है। साथ में इंटरव्यू के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में भी हम बात करेंगे। इससे पहले भी एक वीडियो बनाया है जिसमें इंटरव्यू से संबंधित जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं उनको हमने उसमें डिस्कस किया है। अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप उसे भी देख सकते हैं। अब आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि हिंदी में आए पत्र का उत्तर यदि अंग्रेजी में देते हैं तो किस नियम का उल्लंघन होता है। तो आपको पता है, आपने Rajbhasha पढ़ा है Rajbhasha के बारे में, तो Rajbhasha नियम उन्नीस सौ जो छिहत्तर है उसमें कुल बारह नियम है और इसके हर नियम में, प्रत्येक नियम में कुछ अलग-अलग बातों का उल्लेख मिलता है। जिसमें नियम पांच की बात करें तो उसमें लिखा है कि हिंदी में जो पत्र प्राप्त होते हैं तो उसका उत्तर हिंदी में ही देना होता है। लेकिन यदि हिंदी में उत्तर नहीं देंगे, अंग्रेजी में देंगे तो किस नियम का उल्लंघन होगा? आपको वहां उत्तर देना है नियम पांच का उल्लंघन होगा। कौन से नियम? Rajbhasha नियम उन्नीस सौ छिहत्तर के पांचवें नियम के द्वारा वहां पर बताया गया है। तो इस तरीके से आप उत्तर दे सकते हैं कि इसका उत्तर है नियम पांच। अगला प्रश्न हो सकता है कि Rajbhasha नीति के बारे में बताइए, क्योंकि Rajbhasha नीति से प्रश्न आपके मेंस में भी पूछे जाते हैं, तो इससे भी प्रश्न आपसे पूछ सकते हैं। हिंदी दिवस, अब Rajbhasha हमारी हिंदी है तो हिंदी से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं वो आपको तैयार करके जाना चाहिए, क्योंकि वो प्रश्न पूछ लेते हैं कि हिंदी दिवस के बारे में बताइए। और हिंदी दिवस जो एक राष्ट्रीय हिंदी दिवस होता है और एक विश्व हिंदी दिवस होता है, तो इन दोनों के बारे में आपको पढ़कर जाना चाहिए। इनके बारे में आपको नॉलेज होना चाहिए, ज्ञान होना चाहिए, जिसके बारे में आप बता सकें कि हिंदी दिवस जो होता है, जो राष्ट्रीय हिंदी दिवस होता है, वो आपका चौदह सितंबर को होता है और विश्व हिंदी दिवस जो होता है वो दस जनवरी को होता है। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना कि हिंदी साहित्य से भी प्रश्न पूछे जाते हैं इंटरव्यू में। तो हिंदी का जो काल विभाजन है उसके बारे में आपको पढ़ के जाना चाहिए। और यहाँ पर जो प्रश्न हमें पता चले हैं जो पिछले वर्ष पूछे गए हैं, तो उसमें आपके हिंदी साहित्य से प्रश्न इस प्रकार से पूछे जा सकते हैं कि बताइए वीर रस के कुछ कवियों के नाम बताइए। अगर आपने उनका नाम बताया तो फिर वो आगे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि उनकी रचनाओं के बारे में बताइए, जो भी आपने नाम लिया होगा उनकी कुछ मुख्य रचनाओं के बारे में पूछ सकते हैं। और रचना के बारे में आपने बताया तो उसी से वो प्रश्न बना सकते हैं कि उन रचनाओं में से कुछ किसी रचना की जो कुछ पंक्तियां हैं, जो महत्वपूर्ण पंक्तियां होती हैं, उनको सुनाने के लिए कह सकते हैं। तो आपको हिंदी साहित्य भी पढ़ के जाना है इंटरव्यू के लिए। साथ में कुछ महत्वपूर्ण जो तिथि होती है उनके बारे में प्रश्न होता है कि बताइए चौदह फरवरी को क्या था, चौदह फरवरी किस लिए प्रसिद्ध है, ये तारीख क्यों मुख्य है। तो इस तरीके से प्रश्न है। अब आपने चौदह तारीख के बारे में बताया कि चौदह फरवरी को या फोर्टीन फेब को क्या होता है, इसी से वो चौदह सितंबर है, चौदह अप्रैल है, चौदह मई है, इस तरीके से वो आगे प्रश्न पूछेंगे। अगली बात है, आपको साहित्य के साथ साथ आपको हिंदी व्याकरण की भी तैयारी कर लेनी चाहिए। अगर आपने हिंदी व्याकरण बहुत दिनों से इसको रिवीजन नहीं किया है तो एक बार रिवीजन कर लें, क्योंकि हिंदी व्याकरण से भी प्रश्न पूछ लिया जाता है कि बताइए शब्द कितने प्रकार के होते हैं, तद्भव शब्द कौन से होते हैं, तत्सम शब्द क्या होते हैं, कि आपके भविष्य काल में ये हिंदी में किस प्रकार का वाक्य होगा, तो ऐसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। Rajbhasha अधिकारी बनने जा रहे हैं तो सबसे मुख्य प्रश्न हो सकता है कि Rajbhasha अधिकारी के कार्य क्या होते हैं, बैंक में जो अधिकारी होते हैं उनका कार्य क्या होता है। तो ऐसे प्रश्नों को भी आप तैयार करके जाएं। और ये प्रश्न ऐसा है, यदि आप किसी जॉब में हैं, कोई जॉब कर रहे हैं, वर्किंग है, तो आप अपनी उस जॉब के बारे में, उस नौकरी के बारे में आपको पता होना चाहिए। इससे प्रश्न आपके काफी ज्यादा पूछे जा सकते हैं कि आपकी वर्तमान जो जॉब प्रोफाइल है वो क्या है, किस प्रकार का काम है, कितने दिनों से आप उसमें काम कर रहे हैं और वर्तमान जो जॉब है उसको आप छोड़ना क्यों चाहते हैं, ऐसे प्रश्न यहाँ पर पूछे जाते हैं। तो इसके बारे में भी आप अच्छे से तैयारी कर लें, जिससे आप वहां पर आसानी से उन प्रश्नों का उत्तर दे सकें। अब हम बात करें कि इसकी जो पिछले वर्ष की कट ऑफ क्या थी, फिर हम बात करेंगे कि आगे की यानी इस वर्ष की मुख्य परीक्षा की कट ऑफ क्या है। तो यहाँ पर पिछले वर्ष की जो कट ऑफ है Rajbhasha की, तो ये कैटेगरी वाइज है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि Rajbhasha अधिकारी के लिए जो जनरल की कट ऑफ है वो है तेईस दशमलव दो पाँच। सेम आपकी एससी की भी है, ओबीसी की और ईडब्ल्यूएस की भी एक जैसी है, लेकिन यहाँ पर एसटी की थोड़ी कम गई हुई है, बाईस दशमलव दो पाँच है। तो ये है कैटेगरी वाइज कट ऑफ जो कि 2021 की है। और अगर हम बात करें कि जो फाइनल कट ऑफ गई है IBPS SO की 2021 में पिछले वर्ष, उसमें आप देख सकते हैं कि एससी की जो है वो है 59.40, जबकि एसटी की है 56.33, ओबीसी की 62.33 है, ईडब्ल्यूएस की 46.27 है और अनरिजर्व कैटेगरी की यानी सामान्य अभ्यर्थियों की यहाँ पर 61.00 गई है, यानी ओबीसी से कम जनरल वालों की है यहाँ पर। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि पिछले वर्ष की कट ऑफ IBPS SO के लिए Rajbhasha अधिकारी के लिए क्या थी। तो यहाँ IBPS SO मेंस की जो सेक्शन वाइज कट ऑफ है 2022-23 की, जिसका एग्जाम मुख्य परीक्षा जो थी वो है 29 जनवरी को थी अभी। तो Rajbhasha अधिकारी के लिए यहाँ 60 अंकों में से एससी, एसटी, ओबीसी और पीडब्ल्यूबीडी के लिए 24.25 गई है कट ऑफ और ईडब्ल्यूएस और जनरल वालों की सत्ताईस दशमलव सात पाँच यहाँ पर इसकी कट ऑफ गई है। ये सेक्शन वाइज कट ऑफ है, लेकिन यहाँ पर इंटरव्यू के लिए जो कट ऑफ गई है कि शॉर्ट लिस्टिंग के लिए कि इंटरव्यू में कौन-कौन से अभ्यर्थी जा सकते हैं इंटरव्यू देने के लिए, उसकी जो कट ऑफ है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एससी के लिए सत्ताईस दशमलव सात पाँच, एसटी की जो है वो सिर्फ कम है, यहाँ पर पच्चीस दशमलव दो पाँच है, जबकि एससी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और जनरल इन सभी की जो कट ऑफ है वो है सत्ताईस दशमलव सात पाँच है। तो इससे ऊपर वाले जितने भी कैंडिडेट्स हैं, इस इतने जो कट ऑफ जिसकी भी इससे ज्यादा है, उनको ही यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर आया है। इससे कम अंक प्राप्त करने वाले या कट ऑफ में आने वाले अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए कॉल लेटर नहीं आया है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि सेक्शन वाइज कट ऑफ 2023 में क्या है और यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कितनी कट ऑफ गई है। अब ये जो कट ऑफ देख रहे हैं, आपने देखा कि 2021 में जो कट ऑफ थी ये इससे ज्यादा है, यानी 2021 में इससे कम थी। तो या और उसकी जो कट ऑफ अभी हमने पिछले डिस्कस किया कि ओवरऑल यानी फाइनल जो कट ऑफ थी तो उससे ज्यादा इस बार जाने की संभावना है, क्योंकि यहाँ पर मुख्य परीक्षा की जो कट ऑफ है वो 2021 से 2023 में अधिक है।
तो यहाँ पर जो फाइनल कट ऑफ बनेगी वो पिछले वर्ष से ज्यादा यहाँ पर रहेगी। तो आप इसको टैली कर सकते हैं और उसी हिसाब से आप अपने आप को तैयार करें और बेहतर तैयारी करें ताकि आपके इंटरव्यू में ज्यादा से ज्यादा आपको अंक प्राप्त हो सके, तभी आपका सिलेक्शन हो सकता है, अदरवाइज तो सारी मेहनत आपकी बेकार हो सकती है। अब हम बात करें कि IBPS SO Rajbhasha में जो हमारा सक्सेस रेट है वो 71% था 2021-22 का जो रिजल्ट आया था। इसमें चयनिका दुबे जो हमारे स्टूडेंट थी वो रैंक होल्डर हैं और उनका रैंक जो है वहां पर फर्स्ट रैंक आया था। तो दूसरी बात है यहाँ पर IBPS SO Rajbhasha में 2022 में जो सिलेक्शन हुआ है वो अमन कुमार का भी हुआ है। यहाँ पर आप उनका स्कोर देख सकते हैं और इन सभी की जो सक्सेस स्टोरी है वो आई ixambee के यूट्यूब चैनल पर आपको मिल जाएगी, तो आप उसको वहां से देख सकते हैं। इस साल जो अभी नाबार्ड ग्रेड ए का रिजल्ट आया है उससे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हमारे यहाँ से तीन हैं, जो कि मीनांशु हैं और यहाँ पर आलोक कुमार हैं और सौरभ हैं। तो यहाँ पर अभी नाबार्ड का जो एग्जाम हुआ है उसका जो फाइनल रिजल्ट आया है उसमें तीन कैंडिडेट्स यहाँ पर सिलेक्ट हुए हैं। तो अगर आप IBPS SO इंटरव्यू की तैयारी आई ixambee के साथ करना चाहते हैं तो आप आई ixambee की वेबसाइट को सब्सक्राइब करें और वहां पर दिए गए कोर्स को एनरोल कर सकते हैं। और आप इन सभी की जो सक्सेस स्टोरी है तो उसको जरूर आपको देखना चाहिए ताकि आपको आपके इंटरव्यू के लिए कुछ गाइडेंस मिल सके, कुछ आपको प्रश्न मिल सके जिससे आपकी तैयारी बेहतर हो जाएगी। तो इस प्रकार से आपको इनकी सक्सेस स्टोरी है वो आपको देखना चाहिए और समझना चाहिए कि किस प्रकार से वहां पर इंटरव्यू में प्रश्न पूछे जाते हैं और उनकी स्ट्रैटेजी क्या थी तैयारी करने की।